तो दोस्तों फाइनली आज भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के ट्रेंडिंग स्टार यानी कि भाई khesari lal yadav की आ चुकी मच अवेटेड फिल्म भाई Rajaram का एक और शानदार सॉन्ग kamariya lollipop आज जारी किया जा चुका है सारेगामा के ऑफिशियल भोजपुरी चैनल पर। तो भाई जाइए वहां पर इस गाने को सुनिए, लेकिन उससे पहले हमारे इस video को देखकर जाइए, जिसके माध्यम से मैं आपको ये बात बताने वाला हूं कि भैया ये kamariya lollipop क्या पवन singh के उस आइकॉनिक सॉन्ग यानी कि भैया lollipop lagelu के आजू बाजू पहुंचेगी? इन सभी सवालों का जवाब मैं आपके सामने रखूंगा kamariya lollipop के रिएक्शन के माध्यम से। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ अंत तक। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया कि भाई khesari lal yadav की ये फिल्म यानी कि Rajaram सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है और भाई इस फिल्म को भी मैं जल्द से जल्द देखकर इसका रिएक्शन आप लोगों के सामने रखूंगा कि भैया ये फिल्म बनी कैसी है। लेकिन भाई इस फिल्म का ये जो सॉन्ग आज हम लोग के सामने आया ना, इसको लेकर मैं एक बात आप लोगों से बहुत ही ईमानदारी से कहूंगा और आपसे भी मैं जवाब चाहूंगा बहुत ही ईमानदारी वाला कि भाई आपने पवन singh का वो गाना सुना है ना, तू लगावे लू जब लिपस्टिक हिले लारा डिस्ट्रिक्ट, तू लगावे लू जगन लिपस्टिक हिले लारा डिस्ट्रिक्ट, जिला टॉप लागेलू ओ जिला टॉप लागेलू, कमरिया कमरिया करे ला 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 lollipop lagelu. भाई अगर आप लोगों ने khesari lal yadav का ये जो नया सॉन्ग है जो कि Rajaram का है kamariya lollipop, क्या ये गाना खेसारी लाल का ये जो गाना है वो पवन singh के उस आइकॉनिक सॉन्ग के आजू बाजू पहुंचता नजर आ रहा है? ईमानदारी से ये बात बताइएगा, क्योंकि भाई उस गाने को लेकर मैं एक बात आप लोगों से ये बात कहना चाहूंगा कि भाई पवन singh ने भी वो गाना गाया है ना भैया lollipop, वैसा गाना वो दोबारा कभी नहीं दे पाए मेरे भाई भोजपुरी इंडस्ट्री में। इवन एक बार पवन singh से ये सवाल पूछा भी गया था कि क्या कभी lollipop का पार्ट टू आएगा, तो भाई पवन singh ने बहुत ही ईमानदारी से बात कही थी कि वो जो एक लेजेंड सॉन्ग बन गया है ना, उसका जवाब खोजने के लिए मुझे उस दौर में जाना पड़ेगा जिस दौर में उन्होंने उस गाने को बनाया था। मेरे भाई कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कि भाई आइकॉनिक ऐतिहासिक बनने के लिए ही बनती है और मुझे ये बात पता है कि भैया उस इतिहास को शायद ही कभी पवन singh छू पाए, तो भाई हम लोग ये उम्मीद क्यों khesari lal yadav से लगाए। लेकिन भाई यहां पर मैं एक बात आप लोगों से जरूर कहना चाहूंगा कि भाई khesari lal yadav ने ये जो नया kamariya lollipop दिया है ना, ये भी शानदार है मेरे भाई, शानदार है। और हमको इस नए सॉन्ग को नए फॉर्मेट में ही समझने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन भाई इस गाने को लेकर एक बात मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जब आप इस गाने के म्यूजिक को सुनोगे ना तो भैया शुरुआत शुरुआत में आपको थोड़ा थोड़ा फील आएगा कि भैया वैसा ही कुछ म्यूजिक दिया गया है जो कि भाई pawan singh के उस सुपर डुपर हिट सॉन्ग को दिया गया था, ब्लॉकबस्टर सॉन्ग को दिया गया था, ऐतिहासिक सॉन्ग को दिया गया था। वो जो स्टार्टिंग वाला म्यूजिक वैसा ही टे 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 टे, ये जो म्यूजिक था ना कुछ वैसा ही स्टार्टिंग होता है, लेकिन बाद में हुक पॉइंट जो है वो चेंज हो जाता है। और उसके बाद भैया जब शिल्पी राज अपनी आवाज का जादू बिखेरती है ये कहते हुए मेरे फिगर पे दे के ध्यान, क्यों होता है रे मुंडा परेशान, ओ मेरे फिगर पे दे के ध्यान, क्यों होता है रे मुंडा परेशान, कमरिया कमरिया, वो जो यार है ना, ये एक नया फॉर्मेट है यार, लेकिन मजा आया यार, मजा आया इस गाने को भी सुनकर। तो दोस्तों नो डाउट pawan singh के उस गाने को हम लोग रखते हैं साइड में और khesari lal के आ चुके इस फिल्म के इस गाने की बात करते हैं तो भैया वाकई में गाना बहुत ही शानदार बना और आज के हिसाब से इस गाने को तैयार किया गया है जो कि भैया आज के यूथ को काफी पसंद है। और भाई आजकल जो है ना फ्यूजन वाला जो म्यूजिक है ना भाई, वो हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में भी आ गया। और भाई इस गाने को जिस तरह से फिल्माया गया है, मैं आप लोगों से ये बात कह सकता हूँ भैया इतने ग्रैंड लेवल पर शायद ही अभी तक किसी भोजपुरी फिल्म के सॉन्ग को फिल्माया गया होगा मेरे भाई। इतने सारे डांसर्स के बीच में भैया जो परफॉर्म कर रहे हैं अपनी बेहतरीन आवाज के माध्यम से, अपने बेहतरीन डांस के माध्यम से khesari lal yadav, वो बहुत ही शानदार है मेरे भाई। तो भैया वाकई में गाना तो बहुत ही दमदार है और इस गाने के बोल भाई बारूद भाई ने लिखा है मेरे भाई, बारूद है भाई, Prakash Barood. तो भाई जिनके नाम में ही बारूद हो, धमाका तो होगा ही। और उसके बाद भैया इस गाने के म्यूजिक को Vinay Vinayak ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयार किया है, तो नो डाउट गाना तो शानदार बनेगा ही। तो दोस्तों इस गाने को pawan singh के गाने से रिलेट करने की गलती मत करना, ये गाना कुछ नया फॉर्मेट, नया अंदाज लेकर आया आप लोगों के सामने और उसी अंदाज में ये बात आप लोग बताना हमें अपने कमेंट के माध्यम से कि ये गाना आपको ऐसे कैसा लगा। वैसे मैं आपको बता दूं कि अभी तक इस गाने को पूरे इंडिया से बहुत ही सपोर्ट, जबरदस्त सपोर्ट मिला है मेरे भाई, यानी कि एक लाख इकतीस हजार छह सौ इक्कीस लाइक तब तक इस गाने को मिल गए थे जब तक ये आंकड़े मैं आप लोगों को बताने के लिए लिख रहा था। और तब तक भैया 1.7 मिलियन व्यूज भी इस गाने को मिल चुके थे, यानी कि सत्रह लाख उन्यासी हजार, सत्रह लाख नब्बे हजार आठ सौ सतहत्तर लोगों ने इस गाने को देख लिया था जब तक ये आंकड़े मैं आप लोगों को बताने के लिए लिख रहा था मेरे भाई। तो दोस्तों एक बार फिर से khesari lal yadav ने अपने इस नए सॉन्ग के माध्यम से भी एक अलग ही फ्यूजन क्रिएट कर दिया है भोजपुरी म्यूजिक वर्ल्ड में। तो दोस्तों भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़े हुए और भी कई सारी खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।